Hello guys, Mirchi news में आप लोगों का स्वागत है। मैं आप लोगों को बताना चाहूँगी कि sidharth shukla को जो है वो कूपर हॉस्पिटल में लेके जाया जाता है, जहां पर डॉक्टर चेकअप करते हैं और बताते हैं कि हॉस्पिटल लाने से पहले ही उनकी हार्ट अटैक की वजह से मौत हो चुकी थी। उसके बाद उनके पोस्टमार्टम की बात की जाती है, जिसको लेकर उनके परिवार वाले असहमति जताते हैं। Sidharth Shukla की माँ, बहन और जीजा कोई भी इस बात के लिए सहमत नहीं होता है, लेकिन मुंबई पुलिस जो है वो पोस्टमार्टम करवाने की सहमति दे देते हैं और पोस्टमार्टम शुरू हो जाता है। शाम को चार बजे जो है sidharth shukla का पोस्टमार्टम किया जाता है और जो पोस्टमार्टम है उसकी वीडियोग्राफी की जाती है और मजिस्ट्रेट के सामने की जाती है। आप लोग ये जानते ही होंगे कि पहले भी सुशांत सिंह राजपूत के केस में थोड़ी लापरवाही की गई थी, जिसको लेकर मुंबई पुलिस अब बहुत ज़्यादा सतर्क है। तभी तो मुंबई पुलिस ने परिवार की सहमति ना होने पर भी पोस्टमार्टम की इजाज़त दी और पोस्टमार्टम करवाया। तो पोस्टमार्टम जो है वो हो चुका है और उसकी इनिशियल रिपोर्ट्स जो हैं वो परिवार वालों को सुबह सौंप दी जाएगी। इसके साथ साथ sidharth shukla का पार्थिव शरीर भी परिवार वालों को सुबह ही दिया जाएगा। तो उनके जो अंतिम विदाई है वो कल ही यानी कि शुक्रवार को की जाएगी। पूरे बॉलीवुड में शोक की लहर दौड़ चुकी है और तमाम हस्तियां उनके घर पर आ रही हैं। sidharth shukla के जो दोस्त हैं वो उनकी मम्मी के साथ बने हुए हैं। शहनाज की क्या हालत है, इसका हाल महा, राहुल महाजन ने अपने लाइव इंटरव्यू में जो कि आज तक के साथ हुआ था उसमें बताया। उन्होंने कहा कि जब वो उनको इस बात के बारे में पता चलता है और वो सीधा हॉस्पिटल पहुंचते हैं मिलने के लिए, sidharth shukla के शरीर को अंतिम बार देखने के लिए, लेकिन वहाँ पर इतनी ज़्यादा भीड़ थी और पुलिस फोर्स थी कि किसी को अंदर नहीं जाने दिया जा रहा था। तो उन्होंने कहा कि उसके बाद जो हैं वो shehnaajgil से भी मिलते हैं, जहां पर वो उनके चेहरे को देखकर शॉक्ड हो जाते हैं, क्योंकि उनका चेहरा जो है वो बिल्कुल सफ़ेद पड़ चुका था और जो shehnaajgil हैं वो ये बात मानने को ही तैयार नहीं है कि sidharth shukla इस दुनिया को अलविदा कह चुके हैं। राहुल महाजन ने ये भी कहा कि shehnaajgil को पहचान पाना ही मुश्किल हो गया था, क्योंकि उनका रो रो कर बुरा हाल हो चुका है। वो उनको कम से कम आठ से दस दिन लग जाएंगे सिर्फ इस बात को मानने में कि sidharth shukla अब इस दुनिया में नहीं रहे हैं। इसके साथ साथ राहुल महाजन ने अपनी और sidharth shukla की दोस्ती के बारे में भी बताया। उन्होंने कहा कि sidharth shukla एक सुपरमैन की तरह थे, उनकी बॉडी बहुत ही फिट थी, वो बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज करते थे, लेकिन वो बहुत ही फिट थे। राहुल महाजन ने ये भी कहा कि उनकी बॉडी इस तरह से फिट थी कि अगर वो जो कुछ भी खाते थे उनकी बॉडी उसको डाइजेस्ट कर लेती थी। इसके साथ साथ राहुल महाजन ने ये भी बताया कि sidharth shukla बहुत ही इंट्रोवर्ट टाइप के थे, वो अपने मन की बातें नहीं बताते थे। उन्होंने ये भी कहा कि sidharth shukla बहुत ही आध्यात्मिक थे। आप लोग बिलीव नहीं करेंगे पर वो सच में बहुत ज़्यादा आध्यात्मिक थे। आगे उन्होंने बताया कि कुछ महीनों पहले ही sidharth shukla से मेरी फ़ोन पे बात हुई थी और तब हम लोगों ने मिलने का प्लान बनाया था, क्योंकि हम लोग काफ़ी टाइम से नहीं मिले थे।
लेकिन मुझे नहीं पता था कि आखिरी बार Sidharth Shukla से मेरा इस तरह से मिलना होगा।